Hello friends, welcome to my YouTube channel Vandana Rai home maker. Friends, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ एक designer kurti बनाना। और फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को मेरी बनाई हुई ड्रेसेस पसंद आती हैं तो ये सारी ड्रेसेस मीशो पर अवेलेबल हैं। आप मीशो ऐप पर जाइए और राइबिया सर्च करिए तो मेरे सभी प्रोडक्ट शो हो जाएंगे और आप उसमें से अपना कोई भी मनपसंद प्रोडक्ट अपने लिए ऑनलाइन ऑर्डर कर सकती हैं। और फ्रेंड्स, आप लोग मीशो पर मुझे फॉलो भी कर सकते हैं, जिससे मैं जब भी कोई नई ड्रेस अपलोड करूं उसका लिंक तुरंत आपको मिल जाए। तो फिर चलिए हम kurti बनाना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, इस साड़ी से आज मैं एक designer kurti बनाऊंगी। ये पूरी साढ़े पाँच मीटर की साड़ी है और ये मैंने लाइनिंग के लिए कॉटन का फैब्रिक लिया है। ये ढाई मीटर कॉटन का फैब्रिक है। फ्रेंड्स, इस साड़ी में से हम ये फॉल जो लगी हुई है इसको निकाल देंगे और फिर उसके बाद ये जो गोल्डन बॉर्डर दिया हुआ है इस बॉर्डर को हम कट करके पूरी साड़ी में से दोनों साइड से निकाल देंगे और इधर साइड में ये जो आंचल में लेस दी हुई है इसको भी हम कट करके अलग कर लेंगे। फ्रेंड्स, ये kurti मैं चालीस चेस्ट की बनाने वाली हूँ और इस kurti की लेंथ मैं पैंतालीस इंच रखूँगी। तो मैं सबसे पहले ऊपर का पार्ट कट कर लूँगी। तो ये कपड़ा मैंने कट किया है, इस कपड़े की विड्थ मैंने बारह इंच रखी है और इस कपड़े की लेंथ मैंने सोलह इंच रखी है, जो सिलने के बाद हमारी पंद्रह इंच हो जाएगी। और ये कपड़ा फोर लेयर है, वन टू थ्री फोर, और इधर से ये खुला है और इस तरफ से ये बंद है। इसमें हमारे दोनों पार्ट कट होकर अलग हो जाएंगे। तो सबसे पहले इधर बंद वाले पार्ट की तरफ से हम यहाँ से शोल्डर का निशान लगाएंगे। तो ये मैं सिक्स इंच पर एक निशान ऐसे लगा लूँगी और उसके नीचे हम इधर नीचे की तरफ आर्म होल लेंगे। तो ये मैं सेवन इंच रखूँगी। मैं सेवन इंच इसलिए रखती हूँ क्योंकि हमको थोड़ा कंफर्टेबल होता है, आर्म होल थोड़ा ढीला ही ठीक लगता है। तो ये मैं सेवन इंच पर ये आर्म होल का निशान मैंने लगा लिया। और फिर यहाँ से हम अपनी चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेंगे और उसमें टू इंच मार्जिन ऐड कर लेंगे, यानी जितने भी हमारा चेस्ट है उसको फोर से डिवाइड करके और टू इंच हमको मार्जिन ऐड कर लेना है। तो ये kurti फोर्टी चेस्ट की बन रही है, तो फोर से डिवाइड करने पर टेन इंच हो गया और टू इंच मार्जिन ले लिया मैंने तो ट्वेल्व इंच हो गया। और ये कपड़ा ट्वेल्व इंच ही विड्थ का है तो मैं पूरा ही ऐसे ले लूँगी। और फिर यहाँ से वन इंच की तिरछाई लेकर हम इसको ऐसे गोलाई दे देंगे, ये हो गया। और फिर इस लाइन का हम हाफ कर लेंगे इस तरह से टेप को बैंड करके, ये आप देख सकते हैं ये। और हाफ इंच इधर की तरफ हम इसमें निशान लगा लेंगे और इसमें हम एक गोलाई और दे देंगे, ये इस तरह से ये फ्रंट वाला आर्म होल हो जाएगा। और फ्रेंड्स, फिर इधर से हम अपने नेक की विड्थ लेंगे, तो ये मैं थ्री इंच ले लेती हूँ, ये हो गया। और फिर नीचे की तरफ हम नेक की लेंथ लेंगे, तो ये मैं सेवन पॉइंट फाइव इंच पर एक निशान लगा लूँगी और इस निशान को भी यहाँ थ्री इंच तक मैं एक ऐसे मिला लूँगी, ये हो गया। फिर इस निशान को यहाँ से एक सीधी लाइन से हम ऐसे मिला लेंगे। ये हो गया। फिर इसकी भी वन इंच की तिरछाई लेकर हम ऐसे गोलाई कर लेंगे और यहाँ पर अगर हम चाहें तो यहाँ पर हाफ इंच का हम ऐसे शोल्डर डाउन कर लेंगे और फिर यहाँ से हम अपनी वेस्ट का फोर्थ पार्ट और उसमें टू इंच मार्जिन ऐड कर लेंगे। तो ये kurti thirty six inch waist की बन रही है। तो अगर हम इसको डिवाइड करना चाहें तो हम इंची टेप से भी डिवाइड कर सकते हैं, इसका चौथा पार्ट निकाल सकते हैं। तो हम इंची टेप में देखेंगे कि थर्टी सिक्स का निशान कहाँ पर है, वहाँ पर हम अपने टेप के दूसरे सिरे को रखेंगे। ये एक बार हो गया और एक बार और, और ये देखिए वन टू थ्री फोर, ये चौथा पार्ट निकालने का बहुत आसान तरीका होता है। तो इसको हम ऐसे यहाँ पर ऐसे निशान लगा लेंगे। ये थर्टी सिक्स का फोर्थ पार्ट हो गया और फिर इसमें ऐसे टू इंच हम मार्जिन ऐड कर लेंगे। फिर इस लाइन को हम यहाँ कॉर्नर से इस तरह से तिरछी लाइन से मिला लेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ से हम कटिंग करेंगे और यहाँ से ये बैक वाला आर्म होल और यहाँ तक हम कटिंग कर लेंगे। फिर एक पार्ट कपड़ा निकालकर ये फ्रंट वाले आर्म होल की कटिंग और ये फ्रंट वाली नेक की कटिंग हम करेंगे। तो ये कटिंग और ये वाली कटिंग मैंने कर ली है और अब इसमें से हम एक पार्ट कपड़ा निकाल लेंगे। ये आप देख सकते हैं, ये इस तरह ये हो गया। और अब इस आर्म होल की कटिंग और इस नेक की कटिंग हम कर लेंगे। तो ये कटिंग और ये वाली कटिंग मैंने कर ली है और ये हमारा फ्रंट वाला पार्ट कट हो गया है और इसमें हम डॉट्स के निशान भी लगा लेंगे। तो इधर बंद वाले पार्ट की तरफ से फोर इंच पर हम एक निशान लगाएंगे और इस निशान को हम फाइव इंच ऊपर तक ये ऐसे ले आएंगे और ये डॉट हमारी वन वन इंच की पड़ेगी, ये आप देख सकते हैं। और इसको हम ऐसे इस डॉट को ऐसे तिरछा इसमें ऐसे बना लेंगे और अगर हम चाहें तो इस डॉट को हम ऐसे हल्का सा घुमाव लाते हुए यहाँ पर इस आर्म होल में ऐसे मिला सकते हैं। और ये डॉट हम ये भी बना लेंगे। ये हाफ इंच की बहुत पतली डॉट बनेगी और इस डॉट को हम अगर चाहें तो इस कपड़े को फोल्ड करके और इधर भी निशान लगा लेंगे। तो ये निशान हमारा हल्का सा इधर भी आ जाएगा और हम चाहें तो इसको डार्क कर सकते हैं। तो ये हमारा फ्रंट वाला पार्ट हो गया और ये बैक वाला पार्ट है, तो इसमें भी हम नेक बना लेंगे। तो ये आप देख सकते हैं, ये थ्री इंच पर मैंने निशान लगाया था, ये वही है। और फिर हम अपने नेक की लेंथ ले लेंगे, जितनी भी हमको डीप नेक रखनी है। तो ये मैं इलेवन इंच पर एक निशान लगा लूँगी। ये इलेवन इंच मैं अपनी नेक को डीप करूँगी और इसको थ्री इंच पर हम इधर एक निशान ऐसे लगा लेंगे। फिर इस निशान को हम यहाँ सीधी लाइन से ऐसे मिला लेंगे। ये हो गया। और फिर इसमें भी वन इंच की तिरछाई लेकर हम इसकी भी ऐसे गोलाई कर लेंगे और फिर ये कटिंग हम कर लेंगे। तो ये कटिंग मैंने कर ली है और अब यहाँ बंद वाले पार्ट की तरफ से इसमें भी हम डॉट का निशान लगा लेंगे। तो ये फोर इंच पर मैं एक निशान लगा लूँगी और इस निशान को ये फाइव इंच ऊपर तक हम ले जाएंगे और ये डॉट हमारी हाफ इंच की बनेगी। तो ये आप देख सकते हैं, इसको हम इस तरह से निशान लगा लेंगे। ये हमारी बहुत पतली डॉट बनेगी और इस निशान को भी हम इसके यहाँ पर लगा लेंगे। तो सेम उसी टाइप से इसको हम फोल्ड करके ऐसे कर लेंगे। तो ये दोनों पार्ट के बराबर हम इस साड़ी में से फैब्रिक कट कर लेंगे। तो अब हम नीचे के घेर के लिए लाइनिंग की कटिंग करेंगे। तो ये हमारी लाइनिंग का कपड़ा जो बचा हुआ था ये लगभग दो मीटर है। तो इसको हम लंबाई की तरफ से ऐसे फोल्ड करेंगे, ये आप देख सकते हैं। और फिर हम इसको पहले ऐसे बराबर से फैला लेंगे। तो मैंने बराबर से फैला लिया है और ये टू लेयर कपड़ा है, वन टू, और इधर से ये खुला है और इस तरफ से ये बंद है। तो बंद वाले पार्ट की तरफ से एक कॉर्नर पकड़कर हम इसको ऐसे ट्रायंगल शेप में फोल्ड कर लेंगे, ये आप देख सकते हैं। और यहाँ पर हम अपनी कमर का निशान लगाएंगे। तो कमर का निशान लगाने के लिए ये कपड़ा जो मैंने ऊपर वाला बॉडी पार्ट कट किया था इसको हम ऐसे फोल्ड करेंगे, ये देखिए। और इस कपड़े को हम इस पर ऐसे रखेंगे और जहाँ पर ये बराबर आ जा रहा है ये वहीं पर हम ऐसे एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। ये हो गया, ये हमारी कमर का निशान लग गया है। तो अब हम अपनी kurti की लेंथ ले लेंगे। तो ये kurti पैंतालीस इंच लेंथ की बन रही है और इसमें ऊपर की तरफ पंद्रह इंच की ये चोली अटैच होगी, ये ऊपर का बॉडी पार्ट। तो ये मैं पंद्रह इंच छोड़ दे रही हूँ और हमारी kurti जितनी भी लंबी हमको रखनी है उतनी लेंथ हम रख लेंगे। तो पैंतालीस इंच लेंथ की मैं kurti बनाने वाली हूँ। तो मैं पैंतालीस इंच पर ये निशान लगा लूँगी और फिर हम इस टेप को ऐसे थोड़ा सा सरका सरका कर ऐसे पैंतालीस इंच पर ही ऐसे निशान लगाते जाएंगे। ये आप देख सकते हैं, ये थोड़ा सा सरकाएंगे और ऐसे पैंतालीस इंच पर हम पूरा उस कॉर्नर तक निशान लगा लेंगे। तो ये पैंतालीस इंच पर ये आप देख सकते हैं, ये मैंने पूरा पैंतालीस इंच पर यहाँ से यहाँ तक पूरा निशान लगा लिया है। और अब इस निशान पर और इस ऊपर वाले निशान पर हम कटिंग कर लेंगे। तो ये कटिंग और ये वाली कटिंग मैंने कर ली है। और ये जो कपड़ा इतना कम है इस कपड़े को हम इसी में से ये आप देख सकते हैं कट कर लेंगे। तो इस कपड़े को हम ऐसे रखेंगे, इसके ऊपर थोड़ा सा ओवरलैप करते हुए, और ये हमारा निशान थोड़ा नज़र आ रहा है नीचे से, तो हम इसी पर ऐसे निशान लगा सकते हैं, ये देखिए। और बस इस पर हम कटिंग कर लेंगे। तो ये कटिंग मैंने कर ली है और ये हमारा टुकड़ा कट कर निकल गया है। और इस कपड़े को हम इसी समय इसमें पिन की मदद से ऐसे पिन अप कर लेंगे, जिससे हमको बाद में सिलने में आसानी हो।
तो इसको मैंने पिनअप कर दिया है और ये आप देख सकते हैं ये हमारा लाइनिंग का कपड़ा इस तरह से कट हो गया है और इस पर हम सिलाई चला देंगे जिससे ये इसमें अटैच हो जाएगा।
तो फ्रेंड्स, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।
फ्रेंड्स, ये टू पॉइंट फाइव मीटर कपड़ा, ढाई मीटर कपड़ा मैंने साड़ी में से कट कर लिया है और इसको हम ऐसे लंबाई की तरफ से ऐसे फोल्ड करेंगे, ये आप देख सकते हैं ये, और इसको हम ऐसे बराबर से पहले फैला लेंगे। तो इसको मैंने बराबर से फैला लिया है और जगह जगह से मैंने पिनअप भी कर दिया है क्योंकि ये साड़ी का बहुत बारीक शिफॉन का कपड़ा है, सरक रहा है इस वजह से। और ये दो लेयर कपड़ा है, वन टू, ये आप देख सकते हैं। और इधर से ये खुला है और इस तरफ से ये सारे कपड़े बंद हैं। तो इधर बंद वाले पार्ट की तरफ से हम इसको पहले ऐसे ट्रायंगल शेप में इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। तो मैंने ट्रायंगल शेप में फोल्ड कर लिया है और ये कपड़ा जो मैंने कट किया था ये लाइनिंग वाला, ये आप देख सकते हैं, इसको हम ऐसे फोल्ड करेंगे। ये देखिए, ये एक बार हो गया और बस एक बार और ये फोर फोल्ड हो गया और नीचे वाला कपड़ा भी हमारा फोर फोल्ड ही है। तो इसको हम ऐसे बराबर करके और फिर इसके ऊपर ऐसे यहाँ से बराबर ऐसे रख लेंगे, ये आप देख सकते हैं। और फिर इसी के साइज़ में हल्का सा इस कपड़े को हम बढ़ाते हुए और कटिंग कर लेंगे। हम चाहें तो ऐसे निशान भी लगा सकते हैं। तो ये निशान मैंने लगा लिया है और ऊपर की तरफ भी मैंने निशान लगा लिया है। और ये कपड़ा वन टू थ्री फोर, ये आप देख सकते हैं, ये फोर लेयर है और ये नीचे वाला कपड़ा भी हमारा वन टू और दो लेयर, ये फोर लेयर ये भी कपड़ा है। तो हम इस तरह से आसानी से निशान लगा सकते हैं। और अब इस कपड़े को हम चाहें तो ऐसे हटा दें और इस निशान पर और इस निशान पर हम कटिंग कर लेंगे। तो ये कटिंग और ये वाली कटिंग मैंने कर ली है और इसमें भी ये थोड़ा सा कपड़ा हमारा कम हो गया है। तो सेम उसी टाइप से हम इसमें से भी कपड़ा, इस कपड़े को ऐसे रख के ये आप देख सकते हैं निशान लगाकर कट कर लेंगे, जैसे मैंने लाइनिंग के कपड़े में कट किया था। और इसको भी हम सेम उसी टाइप से पिन अप कर लेंगे। फ्रेंड्स, ये कपड़ा कट करके मैंने इसको भी सेम उसी टाइप से पिन अप कर दिया है, ये आप देख सकते हैं। और इस पर भी हम सिलाई चला लेंगे। फ्रेंड्स, अब हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे। तो इसके लिए हम ऐसे ये आर्म होल नाप लेंगे। तो ये आप देख सकते हैं ये ग्यारह पॉइंट पाँच इंच आ रहा है। तो ग्यारह पॉइंट पाँच इंच विड्थ का डबल कपड़ा लेकर हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे। ये स्लीव्स के लिए मैंने कपड़ा कट कर लिया है और इस कपड़े की विड्थ ग्यारह पॉइंट पाँच इंच है। और हम अपनी स्लीव्स की लेंथ अपनी इच्छा के अकॉर्डिंग रख लेंगे। जितनी भी लंबी हमको स्लीव्स रखनी है उससे वन इंच हम बढ़ाकर कपड़ा लेते हैं। तो ये मैंने ट्वेल्व इंच कपड़ा रखा है और मेरा ग्यारह इंच की स्लीव सिलने के बाद रेडी होगी। और ये फोर लेयर कपड़ा है, ये आप देख सकते हैं वन टू थ्री फोर, और ये इधर से खुला है और इस तरफ से ये बंद है। इसमें हमारी दोनों स्लीव्स की कटिंग होगी। और इस कपड़े को मैंने जगह जगह से पिनअप कर दिया है।
और अब इधर खुले वाले पार्ट की तरफ से यहाँ से हम थ्री पॉइंट फाइव इंच पर एक निशान लगा लेंगे और इस निशान को इधर कॉर्नर से हम एक तिरछी लाइन से मिला लेंगे। तो मैंने तिरछी लाइन से मिला लिया है और अब इस लाइन का हम ऐसे हाफ कर लेंगे। तो टेप को बैंड करके ये आप देख सकते हैं इसका हाफ कर लिया मैंने। और अब यहाँ से हम हल्की सी गोलाई लेते हुए आएंगे ऊपर की तरफ से और इस निशान पर से हम नीचे हो जाएंगे और फिर यहाँ से नीचे की तरफ हम हल्की सी गोलाई लाते हुए यहाँ पर इसको मिला देंगे, जिससे एक एस टाइप निशान बन जाएगा। और यहाँ से हम अपने स्लीव्स की मोहरी ले लेंगे। तो ये मैं एट इंच रख लेती हूँ, ये हो गया, क्योंकि इसमें मैंने मार्जिन भी ऐड कर लिया है। और फिर इस लाइन को हम इससे ऐसे तिरछा मिला देंगे और अब यहाँ से और इस एस वाले निशान पर हम कटिंग कर लेंगे। तो ये कटिंग और ये वाली कटिंग मैंने कर ली है। और अब इसमें से केवल दो लेयर कपड़ा हम पकड़ेंगे, ये देखिए, और इसमें हम हल्की सी गहरी वाली कटिंग करेंगे। तो इस कपड़े में बहुत हल्की सी मैं इस तरह से ये गहरी वाली कटिंग कर लूँगी। ये देखिए, ये हो गया बस इतना सा। और ये गहरी वाली कटिंग हमारे बॉडी पार्ट में आगे की तरफ फ्रंट में अटैच होगी। और ये मेरी दोनों स्लीव्स की कटिंग हो गई है। फ्रेंड्स, मैंने ये मेन फैब्रिक कट कर लिया है और ये आप देख सकते हैं ये सीधा वाला पार्ट मैंने अंदर की तरफ रखा है और इसके ऊपर ये लाइनिंग का कपड़ा रख के हम इस नेक पर यहाँ से यहाँ तक सिलाई चला देंगे। और अगर हम चाहें तो इस टाइप की लेस आती है, ये आप देख सकते हैं, ये इधर से सीधी है और इस तरफ से ये उल्टी है, तो इसको उल्टी तरफ से हम इसमें ऐसे रख सकते हैं, ये आप देख सकते हैं ये। और फिर हम इस पर अगर सिलाई चलाएंगे इसको रखकर, तो जब हम इसको पलटेंगे तो हमारी नेक में ये लेस अटैच हो जाएगी। और अगर हम चाहें तो इसको यूज़ नहीं भी कर सकते हैं। और ये बैक वाला पार्ट है, इसको भी मैंने सेम उसी तरह से ये सीधा वाला पार्ट इसको अंदर की तरफ रखा है और इसको जगह जगह से पिन अप कर दिया है। और इसकी नेक पर हम यहाँ से यहाँ तक सिलाई चलाकर फिर पलट लेंगे। फ्रेंड्स, ये लेस है, ये आप देख सकते हैं, ये इसका उल्टा साइड है लेस का और इस तरफ से ये इसका सीधा साइड है। तो इसको उल्टे साइड से रखते हुए और इस लाइनिंग के कपड़े में ये बिल्कुल कॉर्नर पर हम इसको ऐसे अंदर की तरफ रखेंगे और बस इसके किनारों पर हम ऐसे सिलाई चलाते जाएंगे और पूरी नेक पर हम सिलाई चला लेंगे। ये सिलाई मैंने चला ली है और अब ये जितना भी फैब्रिक एक्स्ट्रा है चारों तरफ से हम इसको पहले कट करके अलग कर लेंगे। मैंने सारे एक्स्ट्रा कपड़े कट करके अलग कर दिए हैं और अब हम क्या करेंगे कि हम इसमें छोटे छोटे कट्स लगा देंगे जिससे सिलाई न कटे और केवल कट्स लग जाएं। ये आप देख सकते हैं इस टाइप से पूरे नेक में हम कट लगाकर फिर इसको पलट कर सीधा कर लेंगे। तो इसमें मैंने कट्स लगा दिए हैं और अब मैं इसको पलट कर आपको दिखाती हूँ कि इसमें लेस अटैच हो गई है और ये कितना प्यारा ये नेक हमारा, ये देखिए ये बन गया है। और अब अब हम इस पर आयरन चला लेंगे जिससे ये अच्छे से बैठ जाए और उसके बाद यहाँ पर हम टॉप की सिलाई चला देंगे।
फ्रेंड्स, इस पर मैंने टॉप की सिलाई चला ली है नेक पर और साइड से भी मैंने पूरा स्टिचिंग चला दी है जिससे ये कपड़ा इसमें फिक्स हो जाए। ये बहुत हल्का कपड़ा है और यहाँ से मैंने यहाँ तक सिलाई चला दी है जिससे जब मैं डॉट्स बनाऊँ तो ये कपड़ा ऊपर नीचे ना हो। ये देखिए, और अब हम इसमें डॉट्स बना लेंगे। तो ये डॉट्स जो मैंने निशान लगाया था इसको यहाँ तक हम ऐसे पकड़ेंगे, ये आप देख सकते हैं, और यहाँ से यहाँ तक हम तिरछा सिलेंगे और फिर इसकी सिलाई भी हम करेंगे। तो इसको मैं करके आपको दिखाती हूँ। तो ये आप देख सकते हैं, इसको हम इस टाइप से ऐसे रखेंगे और बस यहाँ तक इसको सिलेंगे और फिर इस कपड़े को हम ऐसे घुमाकर, ये देखिए इस टाइप से ऐसे इसकी सिलाई कर लेंगे। और ये आप देख सकते हैं ये हमारी डॉट्स बन गई है और ये देखिए इसमें कितना अच्छा उभार आ गया है। और सेम इसी टाइप से हम ये डॉट्स भी बना लेंगे। डॉट्स मैंने बना दी हैं दोनों डॉट्स, ये आप देख सकते हैं। और ये फ्रंट वाला पार्ट हमारा लगभग रेडी हो गया है और ये मेरा बैक वाला पार्ट है, ये आप देख सकते हैं। इसको भी मैंने सेम उसी टाइप से इसकी स्टिचिंग करके फैब्रिक कट के पलट दिया है और ये टॉप की सिलाई भी मैंने चला दी है। और अब इसमें की भी ये दोनों डॉट्स जो हैं ये आप देख सकते हैं, इसको भी हम ऐसे पकड़कर तिरछी सिलाई चला के लगा लेंगे। ये बैक वाले पार्ट की डॉट्स मैंने लगा ली हैं और अब इसके ऊपर हम ऐसे फ्रंट वाला पार्ट रखेंगे, ये दोनों सीधा वाला पार्ट अंदर की तरफ रखते हुए, और ये दोनों शोल्डर हम जॉइंट कर लेंगे। तो ये शोल्डर मैंने जॉइंट कर लिए हैं और अब इसमें हम स्लीव्स अटैच करेंगे। तो इसको हम ऐसे सीधा रखेंगे और ये गहरी वाली कटिंग हमारे इसमें फ्रंट वाले पार्ट में अटैच होगी। तो इसको मैंने ऐसे रख लिया है और अब हम इसको ऐसे खोलेंगे, ये आप देख सकते हैं इस तरह से। और फिर इस स्लीव्स को भी हम ऐसे खोल लेंगे और फिर इसको एक कॉर्नर से सिलते हुए हम इसको ऐसे पूरा सिलते हुए इस कॉर्नर तक इसको सिलाई कर देंगे और सेम उसी टाइप से इस स्लीव्स को भी हम इसमें ऐसे अटैच कर लेंगे। तो इसके ऊपर हम ऐसे स्लीव्स रखेंगे, ये आप देख सकते हैं, और बस इसके किनारों पर हम ऐसे सिलाई चलाते जाएंगे। दोनों स्लीव्स मैंने इसमें अटैच कर दी है और अब इसके नीचे हम चाहें तो ये वाली लेस अटैच कर सकते हैं। तो इसको हम इस तरह से रखेंगे स्लीव्स को, ये आप देख सकते हैं, ऐसे बराबर करते हुए, और फिर इस लेस को हम इसके ऊपर रख के इसको उल्टी साइड से इस पर पहले सिलाई चलाते जाएंगे। तो इस लेस को हम ऐसे स्लीव्स पर रखेंगे। ये स्लीव्स का सीधा वाला साइड है और ये लेस हमारी उल्टी तरफ से है, ये लेस का सीधा साइड है। तो इसको हम ऐसे उल्टी तरफ से लेस को रखेंगे और बस इसके कॉर्नर्स पर हम ऐसे सिलाई चलाते जाएंगे। पर मैंने सिलाई चला दी है और अब हम इसको ऐसे, ये आप देख सकते हैं, ऐसे सीधा कर लेंगे और फिर इसके किनारों पर हम सिलाई चलाते जाएंगे तो ये लेस हमारे स्लीव्स में अटैच हो जाएगी।
ये स्लीव्स में मैंने लेस अटैच कर दी है और अब हम इसको उल्टा कर लेंगे और यहाँ से यहाँ तक और इधर से भी हम इसको ऐसे पलट कर फिर फिटिंग की सिलाई चला लेंगे। मैंने इसमें साइड की फिटिंग लगा दी है और ये हमारा फ्रंट वाला पार्ट रेडी हो गया है और अब हम नीचे बॉटम वाला पार्ट रेडी करेंगे। फ्रेंड्स, ये लाइनिंग वाला कपड़ा है बॉटम वाले पार्ट में का और नीचे जो मैंने पिनअप किया था उसको मैंने सिलाई कर ली है और ये मेन फैब्रिक है। इसमें भी ये जो मैंने नीचे पिनअप किया था सेम उसी टाइप से मैंने इसमें भी सिलाई कर ली है। और अब ये ऊपर की तरफ से ये कमर वाले पोर्शन को हम ऐसे मिलाकर रखेंगे, ये आप देख सकते हैं। और यहाँ से यहाँ तक हम इस पर सिलाई चला देंगे जिससे ये दोनों फैब्रिक आपस में अटैच हो जाएं। मैंने यहाँ से यहाँ तक सिलाई चला दी है और ये दोनों फैब्रिक ये आप देख सकते हैं ये आपस में अटैच हो गए हैं। और अब हम क्या करेंगे कि इसको हम ऐसे पलट लेंगे और फिर ये चारों फैब्रिक, ये दोनों लाइनिंग का और ये दोनों मेन फैब्रिक, ये सब एक साथ पकड़कर हम नीचे तक इसको पूरा अटैच कर लेंगे। तो इसको मैंने साइड से अटैच कर दिया है और ये देख सकते हैं आप, ये पूरा अटैच हो गया है। और अब हम इस ऊपर वाले पार्ट को नीचे बॉटम वाले पार्ट में अटैच करेंगे। तो इस पार्ट को हम उल्टा ही रखेंगे और ऊपर वाला पार्ट हमारा सीधा रहेगा। और फिर इसको हम ऐसे करेंगे, ये आप देख सकते हैं। और फिर इसको हम इसमें ऐसे अंदर की तरफ डाल देंगे और इधर कॉर्नर से इस कॉर्नर को मिलाते हुए और इस साइड से भी हम ऐसे कॉर्नर से कॉर्नर मिलाकर पकड़ लेंगे और फिर यहाँ से हम इसको सिलते हुए लाएंगे। और ये नीचे वाला पार्ट हमारा थोड़ा सा बड़ा पड़ रहा है, ये आप देख सकते हैं। तो इसमें बीच बीच में हम छोटी छोटी प्लेट्स भी डाल सकते हैं, या फिर यहाँ पर जो मैंने प्लेट्स डाली हैं ऊपर वाले टॉप पार्ट में, बैक में और फ्रंट में, इन दोनों प्लेट्स के बराबर में हम इसमें भी ऐसे प्लेट्स डाल देंगे। एक प्लेट इधर और एक इधर और ऐसे ही सेम इधर भी, और उसी टाइप से हम इसको पूरा राउंड में प्लेट्स डाल डालकर अटैच कर लेंगे। फ्रेंड्स, इसको हम ऐसे बराबर से सिलते हुए लाएंगे और फिर ये कपड़ा एक्स्ट्रा है और ये यहाँ पर मैंने डॉट्स बनाई थी इस बैक वाले पार्ट में, तो इसी जगह पे हम चाहें तो इस कपड़े को ऐसे बराबर से पकड़ के और फिर इसको इस टाइप से ये बॉक्स प्लेट या सिंपल वाली प्लेट, कैसी भी प्लेट हम इसमें ऐसे लगा सकते हैं, ये आप देख सकते हैं। और इसी टाइप से हम प्लेट्स डालकर इसको बराबर से सिल लेंगे। इसको मैंने पूरा राउंड सिलाई कर दी है और दो बॉक्स प्लेट मैंने इधर डाली हैं और दो इस तरफ डाली हैं और ये इसमें अटैच हो गया है, ये आप देख सकते हैं ये। और इसको मैं सीधा करके आपको दिखा देती हूँ। फ्रेंड्स, ये kurti लगभग रेडी हो गई है। इसको मैंने यहाँ से अटैच कर दिया है और अब इसके नीचे घेर में अगर हम चाहें तो पीको कर सकते हैं, या फिर ये ये वाली लेस जो मैंने स्लीव्स में लगाई है हम इसमें भी अटैच कर सकते हैं। और इस लाइनिंग के कपड़े को हम एक बार ऐसे और एक बार और ऐसे मोड़कर पूरे घेर में सिलाई कर देंगे।
फ्रेंड्स, ये kurti बनकर रेडी हो गई है, ये आप देख सकते हैं। और इसमें मैंने ये डोरी और लटकन भी बनाकर लगा दिया है। इसको बनाने की वीडियो भी आप मेरे चैनल पर देख सकती हैं। और नीचे की तरफ मैंने इसमें लेस अटैच कर दी है और बचे हुए फैब्रिक से ये आप देख सकते हैं ये मैंने दुपट्टा बना लिया है। इसमें भी मैंने दोनों किनारों पर सेम लेस अटैच की है और इधर नीचे की तरफ मैंने इसमें ये लेस अटैच कर ली है और ये साड़ी से हमारा दुपट्टा और ये खूबसूरत सी kurti रेडी हो गई है। तो फ्रेंड्स, ये ड्रेस बनकर रेडी हो चुकी है और आप देख सकते हैं कि पहनने के बाद इस ड्रेस का लुक कितना प्यारा लग रहा है। ये बहुत प्यारी लग रही है और कोई बता भी नहीं सकता है कि ये ड्रेस हमने साड़ी से डिज़ाइन की है और साड़ी से डिज़ाइन की हुई ये ड्रेस बहुत प्यारी लग रही है और इस ड्रेस का लुक आगे से पीछे तक बहुत ही सुंदर लग रहा है। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को मेरी ये डिज़ाइनर ड्रेस बनाने की वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और अगर आप लोग चाहें तो मुझे facebook और Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। और फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को मेरी बनाई हुई ड्रेसेस पसंद आती हैं तो मेरी सारी ड्रेसेस मीशो ऐप पर अवेलेबल हैं। आप मीशो ऐप पर जाइए और राइबिया सर्च करिए तो मेरे सभी प्रोडक्ट शो हो जाएंगे और आप उसमें से अपना मनपसंद कोई भी प्रोडक्ट अपने लिए ऑनलाइन ऑर्डर कर सकती हैं। और फ्रेंड्स, मीशो पर आप लोग मुझे फॉलो भी कर सकते हैं, जिससे मैं जब भी कोई नई ड्रेस डालूँ उसका लिंक तुरंत आपको मिल जाए और आप उस ड्रेस को अपने लिए ऑर्डर कर सकें। तो फिर मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में एक नए डिज़ाइन की ड्रेस के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।